हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पास्ता, वो भी क्रीमी जैसा, वो भी बिना क्रीम के और बिना बॉईल किए हुए। चलिए बनाते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यहाँ पे हमने लिया है एक बाउल पास्ता। इसको अभी हमने वॉश नहीं किया है तो सबसे पहले इसको हम वॉश कर लेंगे। दो से तीन पानी से अच्छे से पास्ते को वॉश कर लें ताकि इसकी जो भी इसकी गंदगी हो वो निकल जाए। पास्ते को अच्छे से वॉश कर लिया है, प्याज को लंबे स्लाइस में कट कर लिया, टमाटर काट लिए है और शिमला मिर्च और हरी मिर्ची को भी हमने बारीक काट लिया है और यहाँ पे अदरक और लहसुन को हमने ग्रेट कर लिया है। तो अब हम कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और ऑयल के बाद इसमें डालेंगे हम ज़ीरा हाफ़ टी स्पून के करीब और प्याज, जो हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था इसको हमने लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो हम डालेंगे अनियन। इसके बाद अनियन को थोड़ा सा कुक कर लेंगे। ओवर कुक नहीं करना है, सिर्फ कुक करना है नॉर्मल कि हमारा प्याज जो है वो पक जाए। इसके बाद इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन जो हमने ग्रेट करके रखा है वो भी इसमें हम डाल देंगे और अच्छे से इनको भी पका लेंगे। हमने अदरक लहसुन को पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि इससे ये जल जाते हैं, तो इसलिए हमने इसको अनियन में डाला है ताकि इसका जो फ्लेवर है वो हमारे ऑयल में बना रहे, इसलिए हमने इसको प्याज के पास डाला है। तो अच्छे से सभी को अच्छे से पका लें। अब यहाँ पे डालेंगे हम हरी मिर्ची। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जैसा भी स्पाइसी आपको खाना पसंद हो। शिमला मिर्च, एक मीडियम रफली कटा हुआ शिमला मिर्च। पास्ता में ज़्यादा बारीक सब्जियाँ नहीं अच्छी लगती हैं, इसलिए हमने इसको रफली काटा है, थोड़ी सी बड़ी साइज़ में। तो इसको भी अच्छे से पका लें ताकि जो सब्जियों की क्रंचीनेस है वो बनी रहे। इतना आपको इसको कुक करना है। तो बस अब इसमें डालेंगे हम टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से पका लें, टमाटर हमारा गल जाएगा। इसके बाद ही हम पास्ते को डालेंगे। डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें डालेंगे मैगी मसाला, ए मैजिक, तो इसको हम दो पैकेट डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से प्रेस करते हुए टमाटर को अच्छे से गला लेंगे।
तो टमाटर हमारे गल चुके हैं, अब हमने जो पास्ता को वॉश करके रखा है, पास्ता को इसमें डाल देंगे और अच्छे से इस मसाले में मिक्स करके इसको फ्राई करेंगे, ताकि जो मसाला है वो पास्ते के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। इतना हमें इसे दो मिनट तक फ्राई करना है। इस तरह से फ्राई करने से जो पास्ता होता है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अच्छे से आप इसको फ्राई कर लें एक बार। मसाला पूरा पास्ते में एब्जॉर्ब हो जाता है तो पास्ते का जो टेस्ट है वो बहुत ही अमेजिंग हो जाता है। इस पास्ते को क्रीमी बनाने के लिए इसका जो ट्विस्ट है वो हम लास्ट में डालेंगे, अभी नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे हम एक बाउल पास्ता लिया है तो डेढ़ बाउल पानी डालेंगे यहाँ पे हम, क्योंकि ऐसे पानी हमारा जो है वो कम पड़ सकता है, तो हमारे जो पास्ता है वो फूलेगा नहीं। तो बस इतना ही हमें यहाँ पे पानी को डालना है और अच्छे से मिक्स कर देना है सभी में। चलिए अब हम इसको ढक देंगे 10 मिनट के लिए मीडियम आंच पे। थाली को इसलिए बंद किया क्योंकि पास्ता इसे जल्दी पक जाता है, इसलिए हमने थाली को बंद कर दिया है। आप चाहें इसकी जगह प्लेट को भी बंद कर सकते हैं, तो प्लेट में और थाली में बहुत जल्दी जो है हमारा कुक जो है वो थाली में अच्छे से हो जाता है। तो आप देख पा रहे हैं हमारा पास्ता जो है वो पक चुका है। इसको चेक कर लेते हैं हम। पास्ता प्रॉपर तरीके से पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे अपना एक ट्विस्ट, जिससे हमारा जो पास्ता है वो क्रीमी बनेगा। तो चलिए डालते हैं हम अपने इस ट्विस्ट को। यहाँ पे हम डालेंगे आधा ग्लास दूध। आप सोच रहे होंगे कि मैं इसमें दूध क्यों डाल रही हूँ, तो दूध से जो है इसका फ्लेवर जो है बहुत अमेजिंग हो जाता है और बहुत ही क्रीमी सा हमारा जो ये पास्ता बन के तैयार होता है। अगर आपने आज तक कभी दूध डाल के पास्ता को नहीं बनाया तो ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत अमेजिंग टेस्ट आता है। अच्छे से इसको फ्राई कर लें। गैस की फ्लेम हाई करके आपको अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है ताकि जो भी जो पानी एक्स्ट्रा हो वो ख़त्म हो जाए। इसको बिल्कुल क्रीमी बनाना है हमें। तो आप देख पा रहे हैं कितना क्रीमी क्रीमी सा पास्ता तैयार हुआ है, बहुत टेस्टी लगता है और लुक में भी एंड खाने में भी इसका टेस्ट जो है बढ़ जाता है। तो इसमें हमने किसी क्रीम का यूज़ नहीं किया, हमने सिर्फ इसमें दूध का यूज़ किया है। तो दूध थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए तो ज़्यादा ही अच्छा पास्ता हमारा रेडी बन के तैयार हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लें।
तो चलिए इसको प्लेट में सर्व करके दिखाते हैं। रेडी हो गया हमारा ये पास्ता। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब आपको इसको प्लेट में सर्व करके दिखाते हैं। तो ये देखिए हमारा ये मज़ेदार सा क्रीमी क्रीमी पास्ता बन के हो गया है तैयार और खाने के लिए ये बिल्कुल रेडी है। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा बटर, टोमेटो केचप और हरी धनिया से गार्निश कर दिया है। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम, YouTube एंड फेसबुक पे। प्लीज़ ट्राई करिए, मुझे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।